So guys I know कि आप में से बहुत ज़्यादा लोग इस चीज़ से परेशान होंगे इस मौसम में कि आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहे होंगे, बहुत ज़्यादा फ्रीजी लग रहे होंगे और बहुत ही ज़्यादा डैमेज भी लग रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में आपको इस चीज़ का प्रॉपर सोल्यूशन मिल जाएगा। आप मेरे बालों को देख सकते हैं। आजकल मुझे अपने बालों को झाड़ने का, उनमें कोई हेयर स्टाइल बनाने का मन ही नहीं करता है। बाद में इसमें मैंने एक ऐसा हिना पैक लगाया कि आप मेरे बालों की शाइन देख सकते हैं। कुछ तो मेरे बाल फ्रीजी हैं इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा, बट ये जो इतनी ज़्यादा सॉफ्टनेस आ गई थी ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। सो, वो सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो में एंड तक बताऊंगी। आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा कि मैंने इस हिना पैक को कैसे बनाया है। सो, सबसे पहले तो आपको हिना पैक लगाने के लिए सबसे पहले अपने हाथों में नेल पेंट लगा लेना होता है, जो कि जैसे मैंने अभी पहले आपको दिखाया। और ये आप देख सकते हो कि मेरा हिना पैक बिल्कुल Soft, बिल्कुल फ्लफी सा रेडी हो चुका है। और इसे मैंने बनाया कैसे है अब आपको मैं ये बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने एक पतीले में एक चम्मच चाय पत्ती ली है और उसके बाद मैंने ली है कॉफ़ी। कॉफ़ी आपको आधा चम्मच लेनी है जिस चम्मच से आपने चाय पत्ती ली थी। फिर आपको एक गिलास इसमें पानी डालना है और आपको इसे बॉईल करना है टिल then जब तक कि ये आधा ग्लास ना रह जाए। फिर अब मैं बताती हूँ कि आपको हिना कौन सा लेना है। आपकी जो मर्जी आप वो हिना ले लो, नूपुर का ले लीजिए, लाम का ले लीजिए, प्रेम दुल्हन, बहुत सारे ब्रांड आते हैं, जो मर्जी आप वो ले लीजिए। मैं हमेशा लाम यूज़ करती हूँ। सो इसका रेट यहाँ पे लिखा हुआ है, एक्चुअली ये पंद्रह रुपये इसमें लिखा है, बट ये दस रुपये का दो मिला था। तो ये ये दो मेरे बालों के लिए इनफ रहता है फुल लेंथ, क्योंकि मेरे बाल थोड़ा सा थोड़ा लंबे हैं तो उसके हिसाब से ही मैं ये हिना पैक रेडी कर रही हूँ। और ये है एक चम्मच आंवला पाउडर। अगर आपके पास आंवला नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये आपके बालों को थोड़ा सा मजबूती देता है और आपकी हेयर लेंथ को, आपकी बढ़ोतरी को थोड़ा सा सुधारता है, इसलिए मैं इसमें आंवला ऐड कर रही हूँ। और ये है हमारा ये पानी जो कि पक करके रेडी हो चुका है। अब इसे हमें इसे छान करके अपने मतलब उस हिना पाउडर में डाल करके उसे अच्छे से फेंट लेना है। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये छन्नी और अब मैं इसे छानूंगी। आपको जितने वाटर की ज़रूरत लगती है आप उतना इसमें मिलाते जाइए और इस पैक को फेंटते जाइए। बहुत अच्छे से ये पैक रेडी हो जाता है। और कभी भी आपको पैक लगाना है तो आपको उसे तुरंत फेंट करके तुरंत नहीं लगाना चाहिए, वो उतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होता है। आ, मतलब कि उसके जो बोलते हैं ना कि अपने गुण को वो उतने अच्छे से नहीं रिलीज़ कर पाता है महीने के अंदर, तो आप उसे प्लीज़ दो घंटे के लिए ज़रूर छोड़ें। खैर इसे मैं ओवरनाइट छोड़ रही हूँ, तो ओवरनाइट छोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कि नेक्स्ट मॉर्निंग ये काफ़ी अच्छा, काफ़ी स्मूथ सा अपने आप ही ये स्मूथ हो जाता है जब आप इसे दो तीन घंटे या फिर उससे ज़्यादा के लिए छोड़ देते हो। तो अब ये काफ़ी स्मूथ हो चुका है और बालों में लगाने के लिए एकदम से रेडी है। और इसमें मैं एक चीज़ और मिलाऊंगी जो कि मैं कल मिलाना भूल गई थी, तो आज मैं मॉर्निंग में इसे ऐड कर ले रही हूँ, वो है दही। दही एकदम खट्टा होना चाहिए, खट्टा नहीं है तो भी चलेगा, बट खट्टा रहेगा आपके बालों को डैंड्रफ से दूर रखेगा, आपके बालों में जो जुएँ पड़ जाती हैं उन्हें नहीं आने देगा, आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा मजबूती देता है, सिल्की और शाइनी तो इतना बनाता है कि वो आपको यूज़ करने के बाद खुद ही समझ में आ जाएगा। इस पैक को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, पूरा टोटली हर्बल है, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, कोई इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो अब ये लगाने के लिए रेडी है और अब मैं इसे चल रही हूँ लगाने।
देखिए हिना को मैं अपने बालों में अपने हाथों से ही लगाती हूँ और ब्रश वश से मुझे लगाना अच्छा नहीं लगता है और ना ही मैं इसमें कोई ग्लव्स वगैरह पहनती हूँ। ठीक है, हिना चढ़ जाएगा, दस दिन में उतर जाएगा, कोई बात नहीं। तो हाथों में नेल पेंट लगा लेती हूँ ताकि नेल्स पे ना लगे और इस तरीके से आपको पार्टीशन कर करके कर करके अच्छे से लगाते जाना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है। स्कैल्प को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपके स्कैल्प पे हिना जाएगा, आपको बहुत ठंडा लगेगा। गर्मी में अगर आप स्कैल्प पे हिना लगाते हैं ना तो आपको बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है और काफ़ी अच्छा फील होता है और हमारे बालों को मजबूती भी मिलती है। तो हिना स्कैल्प पे ज़रूर लगाना चाहिए। और बाकी जो हम इसे अपने लेंथ में लगाते हैं वो तो होता ही है। अब देखिए भाई, यहाँ पे मैंने अपने पूरे स्कैल्प पे अच्छे से हिना लगा लिया, आप देख सकते हो मैंने कहीं भी नहीं छोड़ा है। और अब बारी है अपने पूंछ में, यानी कि पूरी जो लेंथ है उसमें लगाने की। और आप देख सकते हो मेहंदी रंग ला रही है अपना। सो अब मैं लगाऊंगी अपने लेंथ में ये मेहंदी। बहुत मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फास्ट कर दिया है ताकि आपको इरिटेशन ना हो, वीडियो लॉन्ग हो जाता है तो लोग देख देख के पागल हो जाते हैं। सो इसलिए मैंने अब मैं आपको दिखा रही हूँ, अच्छे से आपको लगाना है। और नीचे की जो पूंछ होती है जहाँ पे स्प्लिट एंड्स हो जाते हैं वो चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं मुझे स्प्लिट एंड्स हो रहा है, बाल एकदम ड्राई एकदम से रफ हो रहे हैं। ना ही आपको नीचे ऑयलिंग करनी है, ना आपको नीचे मॉइस्चर देना है, ना ही नीचे आपको कोई पैक लगाना है, तो वो बेचारा क्या होगा, स्प्लिट ही तो करेगा ना। सो इसीलिए आपको उसे बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। वहाँ पर भी इसी तरीके से खूब अच्छे से मेहंदी को लगा लेना है। और एक चीज़ और, अगर आपके बाल हद से ज़्यादा ड्राई है ना तो आप इस पैक में एक चम्मच तेल डाल सकते हो, कोई सा भी। सो यहाँ पे मैंने अपने बालों में एकदम अच्छी तरीके से चपोड़ लिया है मेहंदी को और अब बारी है इसे सेफ सिक्योर करने की। जी हाँ, देखिए मैं मेहंदी को कभी भी सुखाती नहीं हूँ, हमेशा मैं मेहंदी को ऐसे गीला ही रखती हूँ। और बस इस पर आपके पास अगर नहीं है शावर कैप तो आप पॉलीथीन से इसे कवर कर लीजिए, आपका ये देसी जुगाड़ है। सो यहाँ पे मैंने इसे लगा के कैप को कवर कर लिया है। इतना अच्छा इन्हेंसमेंट, इतना अच्छा कलर, इतना स्मूथनिंग आ जाती है ना, ये आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। पॉलीथीन ज़रूर लगा लेना बालों में, बहुत बहुत अच्छा होता है ये। और बाद में जब आप अपना सर धुलते हो ना तो वो अच्छे से मेहंदी छूट भी जाती है, वरना जब वो सूख जाती है ना तो फिर आपको इतना रगड़ रगड़ के छुड़ाना पड़ता है, बाल भी ज़्यादा टूटने लगते हैं और इरिटेशन भी हो जाती है। सो पसीना हो रहा है मुझे क्योंकि मैंने फ़ैन ऑफ़ किया हुआ था। और अब देखिए आपको करना क्या होता है, मेहंदी लगाने के बाद अब आप मेरे बालों का शाइन देख सकते हैं, मेरा टेक्सचर इंप्रूव हो गया है। हालांकि मेरे बाल हैं ही कुछ वेवी टाइप के, इसलिए थोड़ा सा इसमें वो है, लेकिन अगर आपके बाल स्ट्रेट वाले होंगे ना तो आपको आपको बहुत अच्छे से फ़र्क समझ में आएगा। मेहंदी लगाने के बाद आपको बाल को सुखा लेना है, बालों में अच्छे से ऑयलिंग करनी है, उसके बाद ही आपको बालों में अच्छा रिजल्ट आएगा। और ये मेरा तभी का बाल है, रात हो चुकी है, मैंने तेल लगा करके एक और बार शैम्पू कर लिया था, तब ये बाल आप देख सकते हो। कंपेयर करिए कितने घटिया बाल थे और अब कितने स्मूथ हैं, मतलब इतने ज़्यादा मेरे बाल Soft हो गए थे ना कि मज़ा ही आ गया था। सो इस पैक को आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये पैक। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना और लाइक करके ही जाना। जल्दी मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।